तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपने घर में अपने स्विच बोर्ड में कैसे चेक करेंगे कि आपके स्विच बोर्ड में Earthing आ रही है कि नहीं आ रही है। तो इसी को बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। आप भी आसानी से अपने घर में Earthing चेक कर सकते हैं स्विच बोर्ड में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एग्जांपल के लिए एक एक्सटेंशन बोर्ड ले रखा है, इसे सप्लाई से कनेक्ट कर रखा है। हमें इसमें चेक करना है कि इसमें Earthing आ रही है कि नहीं आ रही है। और जैसे कि मैंने यहाँ पर चेक करने के लिए यहाँ पर एक बल्ब होल्डर ले रखा है जिसमें वायर कनेक्ट हो रखी है। तो इसी बल्ब होल्डर की सहायता से हमें इसमें Earthing चेक करनी है। सबसे पहले हमें सॉकेट में ये चेक करना है कि किसमें फेस सप्लाई आ रही है। देखिए जैसे पहले वाले पॉइंट पर लगाया तो टेस्टर जल रहा है, इसका मतलब पहले वाले पॉइंट पे फेस सप्लाई आ रही थी और दूसरे वाले में टेस्टर नहीं जल रहा है, इसका मतलब इसमें न्यूट्रल सप्लाई आ रही है। और जो ऊपर वाला पॉइंट है Earthing का होता है, उसमें सप्लाई नहीं आती है। तो देखिए यहाँ पर सॉकेट के एक एक पॉइंट पे लगा के चेक करते हैं। तो देखिए पहले वाले पॉइंट में यहाँ पर फेस सप्लाई आ रही है और जो दूसरा वाला पॉइंट है वो न्यूट्रल है, इसमें टेस्टर नहीं जलता है। तो चलिए हम पहले फेस और न्यूट्रल सप्लाई चेक कर लेते हैं। पहला वाला सॉकेट का पॉइंट है वो फेस सप्लाई है और दूसरा वाला न्यूट्रल है। तो पीले वाले तार को फेस में लगा देते हैं और ब्लैक वाले वायर को न्यूट्रल में लगाते हैं। देखिए यहाँ पर जो बल्ब है वो जलने लगा है। अब हमें Earthing चेक करने के लिए क्या करना है, पीले वाले वायर को फेस पे लगे रहने देना और ब्लैक वाले वायर को Earthing पे लगाना है। जैसे देखिए Earthing वाले पॉइंट पे लगाया तो जो बल्ब हमारा जलने लगा है, इसका मतलब हमारे इस एक्सटेंशन बोर्ड में Earthing सप्लाई आ रही है। देखिए दूसरे वाले Earthing वाले पॉइंट पे लगाता हूँ सॉकेट के, देखिए यहाँ पर भी बल्ब जल रहा है। तीसरे वाले पॉइंट पे लगाया तो भी बल्ब जल रहा है। चौथे वाले पॉइंट पे लगाया Earthing के तो भी यहाँ पर बल्ब जल रहा है। इसका मतलब इस एक्सटेंशन बोर्ड में Earthing सप्लाई आ रही है। तो चलिए दूसरे स्विच बोर्ड में हम चेक करते हैं। हमें क्या करना है, एक वायर फेस सप्लाई में कनेक्ट करना है और दूसरे को Earthing पे लगाना है। देखिए यहाँ पर Earthing वाले पॉइंट पे जैसे लगाया, यहाँ पर जो बल्ब है वो जलने लगा है, इसका मतलब इस स्विच बोर्ड में भी Earthing सप्लाई आ रही है। अगर यहाँ पर बल्ब नहीं जलता इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर Earthing सप्लाई नहीं आ रही है। तो चलिए एक बार इस बोर्ड को खोल के दिखाता हूँ यहाँ पर जो Earthing Wire है वो कनेक्ट कैसे हो रखी है और कौन सी वायर कनेक्ट होती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने बोर्ड को खोल दिया है। यहाँ पर जो आपको ग्रीन वाली वायर दिखाई दे रही है जो कि सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हो रखी है, ये Earthing की वायर होती है जो कि ग्रीन वायर यहाँ पर हम यूज़ करते हैं Earthing के लिए। और इसी के साथ में आपको यहाँ पर एक वायर दिखाई दे रही है जो कि यहाँ पर फेस सप्लाई कनेक्ट हो रखी है स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पे। और ये जो आपको ब्लैक वाली वायर दिखाई दे रही है यहाँ पर ये न्यूट्रल सप्लाई है जो कि यहाँ पर सॉकेट के दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है। तो चलिए एक बार और चेक कर लेते हैं। हमें क्या करना है, दोनों में से किसी एक वायर को हमें फेस सप्लाई पे लगाना है और दूसरी वायर को यहाँ पर Earthing पे लगाते हैं। जैसे ही Earthing पे लगाया जो हमारा जो बल्ब है वो जलने लगा है। अगर यहाँ पर बल्ब नहीं जलता इसका मतलब ये होता है कि हमारे बोर्ड में Earthing सप्लाई नहीं आ रही है। ज़्यादातर बोर्ड में क्या होता है, जो Earthing वाली वायर है वो सॉकेट में कनेक्ट तो रहती है मगर हमें पता नहीं चल पाता इसमें कि Earthing सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। तो इसी तरह आप भी आसानी से इस वीडियो की सहायता से अपने घर के स्विच बोर्ड में Earthing चेक कर सकते हैं।
अगर आपको फिर भी Earthing चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।